दोस्तों सबस्क्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं बारत को भारतियता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाएं वैसे ही रक्त में कीचड़ बहुत हो गया माने कॉलेस्ट्रोल बहुत बढ़ गया तो वो जो इंसुलिन जाना चाहता है वो नहीं जा सकता जिस स्पीड से जाना चाहिए नहीं जा सकता स्लो हो जाता है कम जाता है या कभी-कभी ऐसा हो जाए कि रक्त बिलकुल गाड़ा हो ग हो गया तो वह इंसुलिन बैठ जाता है और ग्लुकोज को लिए रहता है अपने साथ ग्लुकोज उसके ऊपर बैठता है इंसुलिन वही बैठ जाता है तो बैठा हुआ इंसुलिन है जो रक्त में डिटेक्ट हो जाता है जब भी आप चेक कराएंगे ना तो ग्लू कोज आ जाता है तो उसी को कहते हैं ब्लड शुगर इतनी बड़ी होई है अब आप ध्यान रखिए ब्लड शुगर का चीनी के साथ कोई कनेक्शन नहीं है कॉलेस्ट्रोल के साथ क मैंने बता दिया इतनी सगल क्रिया थोड़ी देर पहले आप कम कर सकते हैं ज्यादा कर सकते हैं डॉक्टर आपको ऐसे बेगा हो यह तो ठीक नहीं होगा जिन्दगी बर इंसुलिन का इंजेक्शन लेना जिन्दगी बर यह टैबलेट खाना अब जिन्दगी बरी खाना है तुम किस बीमारी के लिए हो जिन्दगी बर तो खाना खाना वड़ता जिन्दगी बर तो दल खाय सब्दी खाय आज जाती है वो कतम हो जाता है। साइकल नहीं बना पाता है। साइकल तो वही इंसुलिम बनाएगा जो आपकी पैंक्रियास से निकलता है। तो आपको क्या करना है। डायबिटीज के पैशेंट को भी सारी ताकत इस बात पर लगानी है कि उनका रक्त का कॉलेस्ट्रॉल घटे और जैसे जैसे कॉलेस्ट्रॉल घटे का खून पतला होने लगेगा ये इंसुलिन ही गुलुकुज लेके जाने लगेगा अंदर जो नही इसमें भी खून को पतला करना पड़ेगा कॉलेस्ट्रॉल कम करना पड़ेगा अच्छा कॉलेस्ट्रॉल बढ़ाना पड़ेगा बुला केलोस्ट्रॉल कम करना पड़ेगा तो वो सब काम करिए जो आप हर्ड के लिए करते हैं माने हर्ड पेशेंट और डायबिटिक पेश देजे, नमक बदल दीजे, तेल बदल दीजे, ये सब diabetes के लिए भी लागू होगे, जो हर्ट के लिए लागू होगा अब डाइबिटितीजी, बस एकी चीज लागू नहीं होगी, एकोनाइट वो एकोनाइट सिर्फ हर्ड के लिए है डाइबिटीज के लिए लागू नहीं होगी ठीक है एक दो एक्स्ट्रा चीज बता देता हूँ जो हर्ड में काम नहीं आएगी लेकिन डाइबिटीज में ही काम आए अब तक जो कॉमन थी वो मैं बता चुका हूँ अब एक्स्ट्रा चीज जो आपको लेनी पड़ेगी डाइबिटीज प्रेशेंट को वो क्या-क्या है आपके रसोई घर में शायद वो ना मिले लेकिन बाजार में आसानी से उपलता है जामुन एक फल आता है बोटनिकल नेम है उसका जम बोले हिंदी में हम सब कहते हैं जामुन उस जामुन की गुटलियां मिलती हैं बजार सूखी गुटलियां उनका पाउडर बनाना है और वो पाउडर रोज एक चमच खाना है गुन-गुने पानी के साथ यह डायविटीज वाले को एक्स्ट्रा करना है जामुन की गुटली का पाउडर बजार में मिलता है खुद भी बना लो जामुन जब आती है तो खूब जामुन खालो गुटलियां सुखा लो सुखा के कूट के पाउडर बना लो तो गायविटिक पेशेंट को यह एक्स्ट्रा है यह हर्ट के लिए नहीं है गायविटिक सबेरे जो भी लेना है सबेरे एक चम्मच और एक चम्मच माने टी स्पून खाली पेट लेंगे तो दौत अच्छा उनकुने पानी के साथ लें चलेगा उसके साथ पी ले सकते हैं यहां उनकी गुटली का पाउडर सबेरे के पानी के साथ लिया जा सकते हैं और ज्यादा शुगर बढ़ी हुई है तो समझ लीजिए कॉलेस्ट्रोल और ज्यादा है तो इसको दो बार करेंगे सुबह और शाम को हमेशा खाने के पहले ही लेना है इसको जब पी लेना है तो यह एक एक्स्ट्रा चीज है बाकी मैथी दाना आप ले सकते हैं त्रिफला ले सकते हैं वो सब चीज़ें जो हर्ट के ठीक पाउडर करेला है उसके बीज बिकालके शुखा लेजें और या तो करेला ही चोटा-चोटा पीसकर के सुखा लेजिए physician in a sleep सब्सक्राइब बता रहा हूं अभी आपके पास करेले के छोटे-छोटे पीस हैं सूखे हुए उनका यूज करिए आपके पास जामुन की गुटली का पाउडर है उसको यूज करिए और अब इसमें चाहें तो नीम की निमबॉली सूखी हुई निमबॉली बजार में मिलती ह उसका भी पाउडर बना लीजे उसको भी आदा चमच ले लीजे तीनों मिलाकर डेड़ चमच हो गया, जामुन की गुटली का, करेले का, और नीम की निमबॉली का तीनों का पाउडर मिक्स करके डाइबिटीस के पेशें हर्ट वाले ये कभी न ले ये सिर्फ डाइबिटी और उसके साथ नीम्त, निम्बॉली का भी पाउडर है, तब तो बहुत अच्छी जािए। खी तीन महीने लगातार फिर ँदिन ब्रेक फिर तीन महीने लगाता फिर फिर यंक जब आप लिगे कि आप सब कुछ कनार्फाल हो गया तो धिरे दिरे बंद तो उस्व..? गुठली निकाल लें तो ठीक है नहीं तो बिना निकाले ही पीछा उसको कोई दिक्कत नहीं है अब यह सब लेने के बार कोई डायविटिक पेशेंट है मैंने आप से बोल दिया है कि भगवान का बनाया हुआ कुछ भी मीठा खाये आदमी का बनाया हुआ बनाया हुआ है गुड़ क्या है ना गर्ने के रसका है गरम करके तो आजाता है तो उसमें कुछ ज्यादा मुझ मिलावट नहीं है और कुछ आदमी का दिमाग भी जादा नहीं लगता यह आदमी खतरनाक है सारी दुनिया में अपना दिमाग जहां लगाता है वही सारी अडिलेशी खान खा सकते हैं खुल खा सकते हैं शहाद भी ले सकते हैं लेगन चीनी मेंображ शूघर गाजर पारी द॑ इंहां गसा इस ट्रीविया ले सकते हैं गाजर पानक बनाने तो फुट में बनाई है कोई दिक्कत नहीं हलुआ बनाते ना उलब है बंड फैस्टे पुर्पाउडर है तो वो तो वो ही है जो वाए उसमें को यह संफय किया है कि आप यह सम वी चीजे जो बगवान की बनाई हूई है जरूर लिजे क्यों लीजिए जान लीजे आदमी की बनाई हुई जो मीठी चीजे हैं उनमें ग्रूकोज है बगवान की बनाई हुई जो मीठी चीजे वह सब फ्रक्ट्रोज यह फ्रक्ट्रोज जो है ना इसको हजम कर लेगा तुरण और यह ग्लूकोज है यह नहीं होता असानी से अभी गुड़ जब सलेक्ट करना है तो आप एक ही उसका क्वालिटी देखिए उसका रंग जितना डार्क होगा गुड़ उतना ही अच्छा हो जैसे मैं खड़ा हूँ यह पोडियम का कुछ कलर यह लाई गर लाई तो टॉर बड़ जितना होगा वालिकोर प्लीटी उतनी अच्छे होगी उसमें केमीकल इसक्थे कम होगए और गुड़ जितना लाइट कलर का होगा वाइट कलर का है येलो कलर का उतना ही खतरना है क्योंकि वह गुड़ नहीं है वो निर्मा वाशिंग पाउडर है गुड़ बनाने के लिए आप जानते हैं कई किसान हैं जो दूद से उसको साफ करते तो वो गुड़ तो ऐसा हो जाता है डार्क और जो गुड़ को निर्मा वाशिंग पाउडर से साफ किया जाता वो एक तम वाइट होता है एक तम लिलो तो आप जबी भी गुड़ खरीद में जाए तो दुकान वाले को कहें कि मुझे डार्क कलर का ही दो वो कहेंगा बाबुजी अच्छा नहीं है देखने में तो उसने बोल दिया जामुन की गुटली का पाउडर है या आपके पास नीब की निम्बॉली का पाउडर है या करेले का पाउडर है यह एक चीज है और जामुन की गुटली का पाउडर जैसा ही होमियोपैथी में एक मेडिसिंग भी आता है वो जामुन की गुटली से ही बनता है आ I, E, U, M, S, Y, Z, Y, I, E, U, M, Cisium, Jambolin, J, A, M, B, O, L, I, N, Cisium, Jambolin, S, Y, Z, Y, I, E, U, M, उदर में कुछ और लिखने वाला, S, Y, Z, Y, I, E, U, M, Cisium, Jambolin, J, A, M, B, O, L, I, N, ये एक दवा है, इसके आगे लिख लेना, Mother Tincture, सीजियम, Jambolin, Mother Tincture, ये दवा को पानी में मिलाके पीना है, जो डाइविटिक हैं हमके, पंद्रे से बीस ड्रॉप, चोथाई कप गुर्गुना पानी, अगर आपको जामुन की गुटली का पाउडर नहीं मिलता है, तब ये दवा यूज़ कर सकते हैं, मिल रहा है, तो ये दवा मतला ही है, क्योंकि ये दवा उसी से बनी हुई, चोथाई कप गुर्गुना पानी, मिला दीजे, हाँ, और सबेरे दुपहर शाम, खाने के पहले, या ब्रेकफास्ट के पहले, डिनर, लंच के आदा गंटे पहले, इसको पीना, तो ये दाइबेटीज के लिए करना, और दाइबेटीज के लिए एक दो छोटी छोटी बात हैं, और ज़रु ध्यान करती हैं आपको, कि diabetes के हर patient को breakfast छोड़ना पड़ेगा breakfast के समय पर lunch करना पड़ेगा हर patient को ये constantly अगर 8 बज़े breakfast करते हैं या 9 बज़े breakfast करते हैं तो अगर आपको diabetes है तो आप breakfast मिल्कुल छोड़ दीजे आठ नौ बजे भरपेट खाना खाईए लंच करें और शाम को चार से पांच बज़े के आसपास डिनर करें हाँ आठ नौ बज़े लंच चार से पांच के बीच में डिनर ये कंपल सरी है पांच का जादा से जादा छे हो सकता, छे के आगे ने सुर्यास्त होने के पहले और सुर्यास्त होने के एक घंटे के बाद आपका लंच हो जाना बीच में भूख लगेगी तो उसमें आपको कुछ ऐसी चीज़े खानी है जैसे फल आदी में लीजे मुफली का दाना खा लीजे चना खा लीजे कि क्रिए करने मुफली का दाना है ये तीनोल नहीं है घ्रियल वाली चीजें तो हैं वो जिनको मैं बोल चुका हूं रेफाइट और डबल रिफाइंड उय तो मुफली खाईए चना खाईए तिल खाली जे तिल है कोई कई चीज़ खाली जे चने की बनी हुई चीज़े खाली जे उसके साथ दोचार कोई फल लेने हैं तो फल ले लिजे जूस लेने सें अच्छा है फल खाली जे उसके साथ तो डुपहर को इस तरह अभी जो डायविटिक और हर्ट पेशेंट है, उसको 90% तो चीज़े कॉमन ही है, आपने सुन लिया है, कुछी चीज़े हैं जो अनकॉमन है, तो जो अनकॉमन है उनको शाम को कर दीजे, जो कॉमन है उनको सवेरे कर दीजे, ऐसा करके आप अपना खुद का ट्रीटमेंट कर दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें, फिर लाइप, कमेंट और शेयर करें, और हाँ, हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूलें